हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK Genius IQ में। आज के सेशन में हम बीस मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही जरूरी है। और ये सारे के सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड लिए गए हैं, प्रीवियस लिए गए हैं, कई बार एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन लिए गए हैं। तो ज़्यादा समय न लेते हुए आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। और आज के सेशन का हमारा पहला क्वेश्चन है, लोहा का निष्कर्षण खाली स्थान से किया जाता है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और कई बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। और ये चार ऑप्शन है आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी हेमेटाइट अयस्क से। ये आपको हमेशा याद रखना है कि लोहा का निष्कर्षण हेमेटाइट अयस्क से किया जाता है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि हेमेटाइट जलयुक्त लोहा होता है और इसमें अंठावन परसेंट शुद्ध लोहा होता है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि हेमेटाइट लोहा में अंठावन परसेंट शुद्ध लोहा होता है और यह शुद्ध लोहा से ज़्यादा कड़ा होता है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि यह शुद्ध लोहा से ज़्यादा कठोर होता है। और F E two O three इसका खनिज रूप होता है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि हेमेटाइट लोहा का F E two O three खनिज रूप होता है। और धरती पे सबसे ज़्यादा मात्रा में लोहा हेमेटाइट के रूप में ही पाया जाता है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि धरती पे सबसे ज़्यादा लोहा का मात्रा हेमेटाइट के रूप में ही पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत देश का सबसे बड़ा बंदरगाह खाली स्थान है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन से आपके पास है आंसर, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए इसे आंसर जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी न्हावा शेवा। ये आपको हमेशा याद रखना है कि भारत के सबसे बड़े बंदरगाह का नाम न्हावा शेवा है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और इस बंदरगाह को न्हावा सेवा के साथ साथ जवाहरलाल नेहरू और मुंबई बंदरगाह के नाम से भी जाना जाता है। ये आपको हमेशा याद रखना है कि इस बंदरगाह को जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह या मुंबई बंदरगाह के नाम से भी जाना जाता है। और इसका उद्घाटन एक मई उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को हुई थी। ये आपको हमेशा याद रखना है कि जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह का उद्घाटन एक मई उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को हुई थी। और इसे जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, न्हावा शेवा बंदरगाह और मुंबई बंदरगाह, ये तीनों बंदरगाह के नाम से जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। संविधान सभा का गठन खाली स्थान की सिफारिश पर हुआ था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और कई बार एग्जाम में देखा गया है। और ये चार ऑप्शन है आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही answer option B cabinet mission. ये आपको हमेशा याद रखना है कि संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन के सिफारिश पर हुआ था, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि कैबिनेट मिशन का गठन सोलह मई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को हुआ था। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि कैबिनेट मिशन का गठन सोलह मई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को हुआ था।
और इसमें 299 सदस्य थे, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। कैबिनेट मिशन के अंतर्गत 299 सदस्य थे, जिसके मुख्य अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ये आपको हमेशा याद रखना है कि संविधान सभा का अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। और संविधान को भारत में पूर्ण रूप से 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। ये आपको हमेशा याद रखना है कि संविधान को भारत में पूर्ण रूप से 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था, जिसे हम हर साल 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। ये भी आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत का प्रथम नागरिक खाली स्थान होता है। और ये चार ऑप्शन है आपके पास है आंसर, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है राष्ट्रपति। आपको हमेशा याद रखना है कि भारत का प्रथम नागरिक राष्ट्रपति होता है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ध्वनि को खाली स्थान में मापी जाती है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास है आंसर, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी डेसिमल। ये आपको हमेशा याद रखना है कि ध्वनि को डेसिमल में मापा जाता है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए आप इसे हमेशा याद रखिएगा। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है, ये आपको हमेशा याद रखना है। कई बार एग्जाम में आता है कि प्रकाश वर्ष खाली स्थान मात्रक है, तो आपको बताना होता है दूरी का। और यह एक खगोलीय इकाई है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि प्रकाश वर्ष एक खगोलीय इकाई है और यह दूरी का मात्रक है। और केल्विन तापमान का मात्रक है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि केल्विन तापमान का मात्रक है। और कैंडेला ज्योति तीव्रता का मात्रक है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि कैंडेला ज्योति तीव्रता का मात्रक है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। गांधी जी का जन्म गुजरात के खाली स्थान नामक स्थान पे 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास है आंसर, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी पोरबंदर। ये आपको हमेशा याद रखना है कि गांधी जी का जन्म गुजरात के पोरबंदर नामक स्थल पर 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था। ये आपको हमेशा याद रखना है कि इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था और गुजरात के पोरबंदर नामक जगह पर हुआ था। और आपको ये भी बता दें कि गांधी जी की हत्या 30 जनवरी 1948 ईस्वी को नई दिल्ली में हुई थी। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि इनकी हत्या 30 जनवरी 1948 ईस्वी को नई दिल्ली में हुई थी। और गांधी जी की हत्या नाथूराम गोड द्वारा किया गया था। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि गांधी जी की हत्या नाथूराम गोड द्वारा किया गया था। और इनकी समाधि नई दिल्ली में स्थित है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि गांधी जी की समाधि नई दिल्ली में स्थित है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। गुप्त वंश का संस्थापक खाली स्थान थे। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास है आंसर, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए।
और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी श्री गुप्त, ये आपको हमेशा याद रखना है कि गुप्त वंश के संस्थापक श्री गुप्त थे, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि श्री गुप्त का शासनकाल 240 ईसा पूर्व से 280 ईसा पूर्व तक रहा और इनका जन्म 3 अगस्त 1886 ईस्वी में हुआ था। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि इनका जन्म 3 अगस्त 1886 ईस्वी में हुआ था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। बांग्लादेश की मुद्रा का नाम खाली स्थान है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन है आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी टक्का, ये आपको हमेशा याद रखना है कि बांग्लादेश की मुद्रा का नाम टका है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। करो या मरो का नारा खाली स्थान ने दिया था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन है आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी गांधी जी, आपको हमेशा याद रखना है कि करो या मरो का नारा गांधी जी द्वारा दिया गया था, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी बता दें कि करो या मरो का नारा वर्ष 1942 ईस्वी में दिया गया था, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि करो या मरो का नारा 1942 ईस्वी में महात्मा गांधी जी द्वारा दिया गया था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। दिल्ली खाली स्थान में भारत की राजधानी बनी। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और कई बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। और ये चार ऑप्शन से आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है 1912 ईस्वी। आपको हमेशा याद रखना है कि दिल्ली 1912 ईस्वी में भारत की राजधानी बनी, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कोलकाता हुआ करती थी, ये आपको हमेशा याद रखना है कि दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कोलकाता हुआ करती थी, लेकिन 1912 ईस्वी में दिल्ली भारत की राजधानी बनी, ये आपको हमेशा याद रखना है। और एक बात, दिल्ली को भारत की राजधानी बनाने का ऐलान 12 दिसंबर 1911 ईस्वी को ही हो गया था, ये आपको हमेशा याद रखना है कि दिल्ली को भारत की राजधानी बनाने का ऐलान 12 दिसंबर 1911 ईस्वी को ही हो गया था। और यह घोषणा ब्रिटेन के किंग जॉर्ज पंचम ने किया था, ये आपको हमेशा याद रखना है कि दिल्ली को भारत की राजधानी बनाने की घोषणा ब्रिटेन के किंग जॉर्ज पंचम ने किया था, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ध्यानचंद स्टेडियम खाली स्थान में स्थित है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और कई बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। और ये चार ऑप्शन से आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है दिल्ली, ये आपको हमेशा याद रखना है। ध्यानचंद स्टेडियम दिल्ली में स्थित है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि ध्यानचंद का जन्म 29 अगस्त 1905 ईस्वी को प्रयागराज में हुआ था और इनकी मृत्यु 3 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को हुआ था, ये आपको हमेशा याद रखना है। और ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता था, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता था।
ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। चाय अधिकतम खाली स्थान में उगाई जाती है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी ठंडे क्षेत्र में, ये आपको हमेशा याद रखना है कि चाय अधिकतम ठंडे क्षेत्र में उगाई जाती है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और एक खास बात, चाय उगाने के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी लेटेराइट मिट्टी होती है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि चाय उगाने के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी लेटेराइट मिट्टी होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। हेलेबिडु का भव्य मंदिर खाली स्थान द्वारा स्थापित किया गया था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन से आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। यह बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए इसका आंसर जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी होयसलाओं द्वारा, ये आपको हमेशा याद रखना है। हेलेबिडु का भव्य मंदिर होयसलाओं द्वारा स्थापित किया गया था, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज हमें सपोर्ट करें। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। कांच से गुजरने वाला प्रकाश के खाली स्थान की गति धीमी होती है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन से आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी बैगनी रंग, ये आपको हमेशा याद रखना है कि कांच से गुजरने वाले प्रकाश के बैगनी रंग की गति धीमी होती है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि लाल रंग की गति सबसे अधिक होती है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि लाल रंग की गति सबसे अधिक होती है। और आपको ये भी बता दें कि प्रकाश का तरंग दैर्ध्य एंगस्ट्रम में मापा जाता है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि प्रकाश का तरंग दैर्ध्य एंगस्ट्रम में मापा जाता है, एक के ऊपर जीरो जैसा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। जापान की करेंसी खाली स्थान है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन से आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है येन, ये आपको हमेशा याद रखना है कि जापान की करेंसी येन है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी बता दें कि जापान की राजधानी टोक्यो है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि जापान की राजधानी टोक्यो है। और यह विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि टोक्यो विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। खाली स्थान अबरख का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन से आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए।
और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी चीन, ये आपको हमेशा याद रखना है कि चीन अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी बता दें कि अभ्रक एक जटिल सिलिकेट यौगिक होता है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि अभ्रक एक जटिल सिलिकेट यौगिक होता है जो अग्नेय एवं क्रांतीय चट्टानों में खंडों के रूप में पाया जाता है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि अभ्रक अग्नेय एवं क्रांतीय चट्टानों में खंडों के रूप में पाया जाता है। और चट्टान तीन प्रकार के होते हैं, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि चट्टान तीन प्रकार के, अग्नेय चट्टान, कायांतरित चट्टान और अवसादी चट्टान होते हैं। ठीक है दोस्तों, और अभ्रक का मुख्य गुण यह होता है कि वह जलता नहीं है, ये आपको हमेशा याद रखना है कि वह जलता नहीं है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। खाली स्थान अंग्रेजों ने पेशवा के साथ हस्ताक्षरित की थी। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है बेसिन की संधि। आपको हमेशा याद रखना है कि बेसिन की संधि अंग्रेजों ने पेशवा के साथ हस्ताक्षरित की थी, ये आपको हमेशा याद रखना है। और यह संधि 1802 ईस्वी में हुआ था, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि यह संधि 1802 ईस्वी में हुआ था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। फलों का उत्पादन खाली स्थान कहलाता है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और कई बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। और ये चार ऑप्शन आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी हॉर्टिकल्चर, ये आपको हमेशा याद रखना है कि फलों का उत्पादन हॉर्टिकल्चर कहलाता है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि मधुमक्खियों का पालन एपीकल्चर कहलाता है, ये आपको हमेशा याद रखना है कि एपीकल्चर मधुमक्खियों का पालन कहलाता है। और पीसीकल्चर मछलियों के पालन से संबंधित है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि पीसीकल्चर मछलियों के पालन से संबंधित है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। दिल्ली चलो का नारा खाली स्थान ने दिया था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही answer option D Subhash Chandra Bose, ये आपको हमेशा याद रखना है कि दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस द्वारा दिया गया था। और यह नारा 5 जुलाई उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी को सिंगापुर में दिया गया था। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि यह नारा 5 जुलाई उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में सिंगापुर में दिया गया था। और सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे ईस्वी में तथा इनकी मृत्यु 18 अगस्त 1945 ईस्वी को हुआ था। यह भी आपको हमेशा याद रखना है कि इनका जन्म 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे ईस्वी में हुआ था तथा इनकी मृत्यु 18 अगस्त 1945 ईस्वी में हुआ था। और जय हिंद जो कि भारत का राष्ट्रीय नारा है, यह सुभाष चंद्र बोस द्वारा ही दिया गया था। यह भी आपको हमेशा याद रखना है कि भारत का राष्ट्रीय नारा जय हिंद सुभाष चंद्र बोस द्वारा ही दिया गया था। और भारत का राष्ट्रीय नारा जय हिंद है, ये भी नोट कर लीजिएगा।
ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। बिहू खाली स्थान राज्य का प्रमुख त्योहार है। और ये चार ऑप्शन है आपके पास, सही आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी असम, ये आपको हमेशा याद रखना है कि बिहू असम राज्य का प्रमुख त्योहार है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि यह त्यौहार हर साल चौदह अप्रैल को फसल कटाई के समय मनाया जाता है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। यह त्यौहार चौदह अप्रैल को हर साल फसल कटाई के समय मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।